Good morning my dear student of class twelve. कक्षा बारह के बच्चे ध्यान देंगे। आज हम लोग अंग्रेजी साहित्य से शॉर्ट स्टोरी का अंतिम lesson The Lost Child, Lost Child की समरी हम लोग हिंदी में देखेंगे। फिर समरी के पश्चात अगले वीडियो में हम लोग लाइन वाइज विस्तृत अध्ययन करेंगे। तो लॉस्ट चाइल्ड का मतलब ये है बेटा, लॉस्ट माने खो जाना, चाइल्ड माने बच्चा। यह आपके एक महान राइटर मुल्कराज आनंद के द्वारा लिखी गई कहानी है। इस कहानी के माध्यम से लेखक किसी भी बच्चे का अपने माता-पिता के प्रति असीम लगाव, असीम प्रेम को प्रदर्शित करता है। संसार की सारी वस्तुएँ एक बालक प्राप्त कर लेना चाहता है, खिलौने से लेकर के खाने और पहनने तक की वस्तुओं को प्राप्त करने की अभिलाषा ही नहीं, तीव्र अभिलाषा उस बच्चे के मन में रहती है। लेकिन कहीं यदि उसके साथ दुर्भाग्य आ गया तो उस दुर्भाग्य की अवस्था में वह बालक सब कुछ भूल जाता है और तब वह अपनी माँ और पिता को ही याद रखता है। तो लेखक के कहने का माध-, कह, लेखक के द्वारा ये तथ्य विदित हो जाता है कि माता-पिता बच्चे के लिए सब कुछ होते हैं, माता-पिता ही बच्चे के खिलौने होते हैं, माता-पिता ही बच्चे के मार्गदर्शक होते हैं, माता-पिता ही बच्चे के भोजन होते हैं। क्योंकि आप देखेंगे कि इस कहानी में एक बालक अपने माता-पिता के खो जाने पर सारी वस्तुओं का परित्याग कर देता है और उसके दिल दिमाग में केवल और केवल मम्मी और पापा की बात आती है और कुछ भी नहीं आता है। बेटा वसंत का उत्सव चल रहा था। आप तो जानते हैं कि ठंडी का मौसम बीतने के बाद बसंत आता है और बसंत जो है वो ऋतुराज कहलाता है, पुष्पों से भर जाता है, खेत पीले पीले हो जाते हैं और पवन अपने साथ खुशबू का झोंका लेकर के सबके मन को छू लेती है। तो बेटा बसंत का त्योहार चा त्योहार चल रहा था। लोग ठंडी की छाया से निकल करके इस प्रकार से प्रसन्नता को धारण किए हुए मेले की तरफ़ बढ़ रहे थे, जैसे कि रंग बिरंगे खरगोश का झुंड अपनी बिलों से निकल करके बढ़ रहा हो। और वे लोग बहते हुए समुद्र की भांति चमकते हुए सूर्य की सुनहरी किरणों में शहर के गेट से होकर के मेले में प्रवेश कर रहे थे। कुछ लोग तो मेला देखने के लिए पैदल ही जा रहे थे तो कुछ लोग मेला देखने के लिए घोड़े पर चढ़ करके जा रहे थे। कुछ लोग घोड़ा गाड़ी में बैठ करके जा रहे थे, कुछ लोग बैलगाड़ी में बैठ करके मेला जा रहे थे। एक नन्हा सा बालक अपने माता पिता के पैरों के बीच में जीवन और खुशियों से एकदम लबालब भरा हुआ मेले को जा रहा था। सुबह जो आनंद से भरी हुई थी, बिना किसी श्रम के लोगों का आमंत्रण कर रही थी और स्वागत कर रही थी। वे लोग जो पुष्पों से भरे हुए खेतों के बीच से गाना गाते हुए मेले की तरफ़ जा रहे थे। बेटा, जब बालक रास्ते के खिलौने को देख करके रास्ते में रुक जाता था तो मम्मी पापा आवाज़ देते थे, आओ बेटा, आओ। बालक मम्मी पापा की तरफ़ बढ़ जाता था। जल्दी से उस बच्चे के पैर ही माता पिता के आदेश के अनुकरण करने के आदि बन चुके थे। जब वह माता पिता के पास आता था, जहाँ पर वो रुके होते थे, वह अपने हृदय की अभिलाषा को रोक नहीं सकता था। और उसे ये पता था कि उसके माता पिता उसकी बातों को इनकार कर देते हैं। यह तथ्य वह अपने मम्मी पापा की आँखों को देख करके जान जाता था। ऐसे आँखें दिखा देते थे कि बालक समझ जाता है, all is negative, no one is positive, corona को छोड़ करके। लेकिन फिर भी उस बालक ने कहा कहा नहीं, निवेदन किया कि मैं खिलौना लूँगा। अब जब इतना कहा तो पापा ने लाल लाल एकदम क्रोध भरी आँखों में बच्चे को देखा। जब बच्चे को देखा तो माँ तो माँ होती है, उस बहार को देख करके माँ का हृदय एकदम पिघल गया और बच्चे को अपनी उंगली पकड़ाते हुए कहा, बेटा आगे देखो, आगे देखो। और क्या कह ही सकती थी। बेटी की अपूर्ण इच्छा भारी सिसकियों के नीचे दब गई और बच्चे ने कहा, मम्मी। अब वो लोग उस रास्ते को छोड़ दिए जिस पर वे लंबे समय से चलते आ रहे थे। वह कच्ची रास्ता थी, धूल भरी हुई थी। वे चक्करदार मुड़ करके उत्तर दिशा की तरफ हो लिए। अब वे खेतों के एक पगडंडी पर चल रहे थे। यह खेत सरसों से भरा हुआ खेत था। पीले रंग के पुष्प ऐसे फैले हुए थे कि जैसे पीले रंग की नदी बह रही हो, मीलों मीलों, कहीं पर उठा हुआ तो कहीं पर नीचे दबा हुआ। हवा के झोंकों के साथ सरसों के खेत लहर के अनुसार दिखाई पड़ रहे थे। लग रहा था दूर तक पीले रंग की मृग तृष्णा फैली हुई है। जब उस खेत को वो लोग क्रॉस करते हैं बेटा, तो एक स्थान पर पहुंचते हैं जहां पर पीले पीले कपड़े पहने हुए पुरुष और महिलाओं की एकदम सघन भीड़ थी। घर छोटे छोटे दीवालों के घर बने हुए तो वहीं से लोग गुजर रहे थे और लोगों के बोलने की आवाज ऐसे आ रही थी, चू चू की आवाज, दहाड़ने की आवाज, फनफनाने की आवाज। आवाज तो ऐसे निकल रही थी कि जैसे भगवान शंकर अट्टहास कर रहे हो और आसमान तक पहुंच रही थी। बालक ने अपने मम्मी पापा को देखा तो देखा कि मम्मी पापा के चेहरे पर भी खुशियां थी, इसलिए वह बालक उस पगडंडी को छोड़ करके सरसों के खेत में कूद पड़ा। ऐसे कुचाले भर रहा था जैसे कोई बछड़ा कुचाले भर रहा हो। उसके छोटे छोटे नन्हे नन्हे पैर चलती हुई हवा के झोंकों के एकदम अनुकरण कर रहे थे और दूर खेत से बड़ी ही सुंदर खुशबू आ रही थी। सरपीले पतंगों का एक झुंड जिनके पंख गाढ़े रंग के बैंगनी रंग के थे, उड़ रहा था। और यह झुंड एक काली तितली की उड़ान में रुकावट डाल रहा था। वह तितली जो पुष्पों पर रस का स्वाद कर रही थी और ढूंढ रही थी। बालक उन कीड़ों का अनुकरण किया, अर्थात उनके पीछे पीछे गया। देखते हुए तब तक अनुकरण किया जब तक कि उसमें से एक पतंगा बैठ नहीं गया और आराम करने लगा। जैसे ही एक पतंगा बैठता है, आराम करने लगता है, बालक उसे पकड़ने का प्रयास करता है, लेकिन जैसे ही पकड़ने का उसने प्रयास किया, उसने अपने पंख को फड़फड़ाते हुए उड़ गया हवा में। एकदम बालक के हाथ में पकड़ ही जाने वाला था। तब तक एक काली बड़ी सी मधुमक्खी जो पकड़ने से बच गई थी, बालक के कानों के पास आकर के भनभना करके ललचाया और बालक के होठ पर बैठने वाली थी। तभी उसकी मां ने चेतावनी भरी आवाज दे दी, आ जाओ बेटा, आ जाओ, पगडंडी पर आ जाओ। वह बालक प्रसन्नता के साथ दौड़ता हुआ माता पिता के पास पहुंच गया। जल्दी वह बालक रास्ते के कुछ कीड़ों मकोड़ों के पीछे जा करके रुक जाता है। सॉरी, रास्ते के कीड़े मकोड़ों को देख करके आकर्षित हो जाता है। वे कीड़े मकोड़े अपने बिल से निकल करके धूप सेक रहे थे। माता पिता ने कहा, आओ बेटा आ जाओ। अब माता पिता एक छोटे से बगीचे में बैठे हुए थे। बगीचे में एक कुआं था। कुआं की जगत पर बैठ करके इंतजार कर रहे थे। बालक अपने मम्मी पापा की तरफ दौड़ पड़ा। उस बगीचे में एक बहुत पुराना बरगद का पेड़ था जिसकी शाखाएं बड़ी मोटी मोटी थी और उसी बरगद के पेड़ के कुंज में कटहल के, जामुन के, नीम के, चंपक के वृक्ष थे, सिरसा के वृक्ष थे जो पुष्पों से लदे हुए थे। और वह बरगद उन वृक्षों के ऊपर अपनी शाखाओं को ऐसे फैलाए हुए था जैसे कोई बूढ़ी दादी माँ अपने बच्चों के ऊपर अपने दामन को डाल करके खड़ी हो। बड़ी ही सुंदर खुशबू उस बगीचे से आ रही थी। जैसे ही बालक उस बगीचे में प्रवेश करता है, बालक के ऊपर पुष्प की पंखुड़ियों की बौछार होती है। बालक उन पंखुड़ियों को इकट्ठा करने लगता है। उतने में उसे फाख्ता पक्षी के कूकने की आवाज़ सुनाई देती है और जब वह फाख्ता पक्षी के कूकने की आवाज़ को सुन लेता है, दौड़ करके अपने मम्मी पापा की तरफ़ जाता है, कहता है, फाख्ता फाख्ता। बेटा, वे पुष्पों की पंखुड़ियाँ जिसे वह अपने हाथ में इकट्ठा किया था, गिर जाती हैं। मम्मी पापा के चेहरे पर भी बड़े ही प्रसन्नता के भाव थे। जब उन्होंने कोयल पक्षी के गाने की आवाज़ सुना, मम्मी पापा चल पड़े और बोले, आओ बेटा, आओ। वह बालक उस बरगद के वृक्ष के चारों तरफ़ दौड़ने के लिए गया था। सब लोग इकट्ठा होकर के एक फुटपाथ पर पहुँचे। जो फुटपाथ सॉरी, जो पगडंडी सरसों के खेत से होकर के सीधे मेले को जाती है। जैसे ही वो लोग मेले में पहुँचते हैं, मेले की प्रवेश द्वार पर ही मिठाई की दुकान लगी हुई थी। उस मिठाई के दुकान पर गुलाब जामुन था, रसगुल्ला था, बर्फ़ी थी, जलेबी थी। एक दुकान पर ठसा ठस भीड़ थी। सुनहरी और चांदनी की पत्तियों से उसने मिठाई को सजा रखा था। बालक आँखें फाड़ करके बर्फ़ी को देख रहा था, क्योंकि बर्फ़ी रानी ही उसकी प्रिय थी और अपनी प्रिय को पाने के लिए उसके मुँह में पानी आ रहा था। उसने धीरे से कहा, मैं बर्फ़ी चाहता हूँ। लेकिन वो ये जानता था उसके मम्मी पापा उसके निवेदन पर ध्यान नहीं देंगे, क्योंकि मम्मी पापा कहेंगे कि तुम तो बड़े लालची हो, जो चीज़ देखते हो उसी के लिए तुम्हारे मुँह में पानी आ जाता है। इसलिए वह बालक वहाँ से सरक गया, खिसक गया, चला गया, क्योंकि बर्फ़ी के लिए पानी में मुँह आ रहा था। क्यों भाई? चलिए आगे। पानी में मुँह नहीं, मुँह में पानी आ रहा था। उसके बाद एक फूल विक्रेता था जो चिल्ला रहा था, गुलमोहर की माला ले लो, गुलमोहर की माला ले लो। बालक उसी पुष्प की ओर एकदम बढ़ा चला गया, अपने आप को रोक नहीं पाया क्योंकि उससे सुगंध आ रही थी। और वह उस टोकरी की तरफ़ गया जहाँ पर फूल ढेर में रखे हुए थे। उसने धीरे से बड़बड़ाया कि मैं माला लूँगा, लेकिन वो अच्छी तरह से जानता था कि उसके मम्मी पापा इनकार कर देंगे, क्योंकि वो कहेंगे कि ये सस्ती माला है, क्या करोगे, बेकार की माला है। इसलिए मम्मी पापा के जवाब की प्रतीक्षा किए बिना वह बालक आगे बढ़ जाता है। एक आदमी अपने हाथों में एक लट्ठा लेकर पकड़े हुए था, जिसमें पीले रंग के, लाल रंग के, हरे रंग के, बैंगनी रंग के गुब्बारे उठ रहे थे। बालक उस इंद्रधनुषी शोभा को देख करके उसकी तरफ एकदम खींचा चला जाता है और गुब्बारे लेने के लिए एकदम आतुर था। लेकिन वो अच्छी तरह से जानता था उसके माता-पिता कहेंगे कि तुम गुब्बारे खेलने के लिए या गुब्बारे जैसे खिलौने को खेलने के लिए बहुत बड़े हो चुके हो, इसलिए बालक आगे बढ़ जाता है। मेले में ही एक मदारी जो सांप को नचाने के लिए अपनी बीन को बजा रहा था, बालक उस मदारी की तरफ जाता है, लेकिन वो जानता था कि उसके माता-पिता ने पहले से रोका था कि मदारी के द्वारा बजाए जा रहे इस बेसुरे संगीत को न सुनना, इसलिए बालक आगे बढ़ जाता है। अब की बार बालक एक झूले के पास पहुंचता है, जिस झूले में पुरुष, महिलाएं और बच्चे चक्करदार गति में घूम रहे थे, चिल्ला रहे थे। बालक तो उस झूले को ऐसे देख रहा था जैसे कि वह स्वयं झूले में बैठ करके गति कर रहा है। बेटा उसके मुख खुले हुए थे और झूला पहले धीरे चला, फिर तेज चला, फिर रुक गया। अब वह अपनी इच्छा को रोक नहीं पाया और बड़ा ही बहादुरी पूर्ण निवेदन किया, प्लीज मम्मी पापा मैं झूले में जाऊंगा। लेकिन बेटा ना तो मम्मी का कोई जवाब मिला, ना तो पापा का कोई जवाब मिला। वह चारों तरफ अपनी मम्मी पापा को ढूंढने के लिए मुड़ा, लेकिन कहीं पर मम्मी पापा का कोई पता नहीं था। वो इधर गया, उधर गया, लेकिन मम्मी पापा का कहीं पर कोई निशान नहीं था। बालक के गले से बड़ी तेज रोने की आवाज निकली। शरीर में अचानक झटका लगा और बालक उस स्थान से दौड़ पड़ा जिस स्थान पर खड़ा था। चिल्लाता हुआ मम्मी पापा, उसकी आंखों से आंसू लुढ़क रहे थे, चेहरा एकदम जल रहा था, उसका कोमल चेहरा एकदम लाल हो चुका था। बेटा सारे दिशाओं में चिल्ला रहा था, मम्मी हो, पापा हो, अम्मा हो, अब्बू हो। चारों तरफ चिल्लाते हुए बेटा वह आगे बढ़ रहा था। शरीर पसीना पसीना हो गया था, कपड़े मटमैले हो गए थे। बेटा चारों तरफ दौड़ करके थक गया हार गया। अब तो रोने की आवाज़ के स्थान पर केवल सिसकियाँ निकल रही थी। उसने एक दूर हरा भरा घास का मैदान था, देखा कि वहाँ पर कुछ लोग बातें कर रहे थे। मम्मी पापा को ढूँढने के लिए वहाँ भी गया, लेकिन वहाँ पर कोई मम, उसके मम्मी पापा नहीं थे। लोग हंस रहे थे, बातें कर रहे थे। बालक पुनः तेज उग्रता में आकर के दौड़ पड़ा और इस बार तो एक मंदिर में जा घुसा, जहाँ पर भीड़ इतनी थगन थी कि आपसे क्या बताया जाए। मम्मी चिल्ला रहा था, पापा चिल्ला रहा था, बेटा मंदिर के प्रवेश द्वार पर एकदम धक्का मुक्की थी। लोग एक दूसरे को धक्का दे रहे थे। तो बेटा, लेकिन फिर भी बालक लोगों के पैरों के बीच से मम्मी पापा कहता हुआ आगे बढ़ रहा था। अब बालक तो एकदम लोगों के पैरों के नीचे कुचल जाने वाला था, लेकिन उसने तेज स्वर में चिल्लाया, मम्मी हो, पापा हो। एक आदमी उस भीड़ में बड़ी मेहनत के साथ उस बालक को उठाया। उठा के लेकर के जब बाहर आया तो उसने पूछा कि तुम किसके बच्चे हो और तुम भीड़ में क्या कर रहे थे? बालक तेज से रोने लगा, I want my mother, I want my father, मुझे मम्मी चाहिए, मुझे पापा चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। वह सज्जन व्यक्ति उस बालक को चुप कराने के मकसद से झूले के पास लेकर के जाता है और पूछता है कि क्या तुम घोड़े पर बैठ करके झूला झूलोगे? लेकिन बालक के गले से हजारों सिसकियाँ निकल रही थी और एक आवाज निकल रही थी, मुझे मम्मी चाहिए, मुझे पापा चाहिए। वह सज्जन व्यक्ति उस बालक को चुप कराने के मकसद से मदारी के पास लेकर के जाता है और कहता है, कितना सुंदर संगीत बज रहा है, कृपया संगीत को तो सुनिए। बालक ने अपने कानों को अपनी उंगलियों से बंद कर लिया और तेज स्वर में चिल्लाया कि मुझे मम्मी चाहिए, मुझे पापा चाहिए। वह व्यक्ति उसे गुब्बारे के पास लेकर के गया, सोचा कि रंग बिरंगे गुब्बारे उसके मन को मोह लेंगे, लेकिन जब बालक उस गुब्बारे के पास जाता है, उड़ते हुए गुब्बारे की तरफ से अपनी आँखों को मोड़ लेता है, कहता मुझे मम्मी चाहिए, मुझे पापा चाहिए।
अब वह आदमी उस उस बालक को चुप कराने के मकसद से पुष्प के दुकान पर लेकर के जाता है और कहता है कि क्या तुम अपने गले में माला पहनोगे? लेकिन बालक ने अपनी नाक टोकरी की तरफ से हटा लिया और कहा, मम्मी चाहिए, पापा चाहिए। अब मिठाई की दुकान पर लेकर के जाता है और कहता है कि तुम कौन सी मिठाई पसंद करोगे बच्चों? बच्चे, बालक ने अपने चेहरे को मिठाई की दुकान से मोड़ लिया और कहा, I want my mother, I want my father. बेटा, यहीं पर कहानी का अंत हो जाता है। अब उसके मम्मी पापा मिले या ना मिले, इसका संबंध आपके लेखक से है, लेकिन मम्मी पापा की चाहत उसकी नस नस में दौड़ रही थी, इसका संबंध तो आपसे है। तो प्यारे बच्चों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, नए बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching the video.